हेलो दोस्तों, lucent rajasthan gk के डेली टॉप 50 क्वेश्चन में दोस्तों आपका welcome है दोस्तों। तो ये वीडियो का तिरसठवां पार्ट दोस्तों, इससे पहले भी बासठ पार्ट बनाए जा चुके हैं दोस्तों, वो भी आप चैनल पे जाके देख सकते हैं। तो यहाँ मिलने वाले दोस्तों आपको डेली 50 क्वेश्चन आपको मिलने वाले दोस्तों, जो कि आने वाले सभी एग्जामों के लिए काफ़ी उपयोगी साबित होने वाला दोस्तों, क्योंकि बार बार एग्जाम के अंदर पूछे जा रहे हैं, इसलिए सभी क्वेश्चन आपको रट लेना दोस्तों, बिल्कुल भी मिस नहीं करना इस वीडियो को। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज की वीडियो। क्वेश्चन है, गोडवाड़ी बोली का क्षेत्र है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर है सिरोही क्षेत्र है गोडवाड़ी बोली का। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी बोली मारवाड़ी की उपबोली नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब नागौरचोल नहीं है मारवाड़ी की उपबोली। इसके अलावा बीकानेरी, जोधपुरी, थली ये तीनों ही मारवाड़ी की उपबोलियां हैं। नेक्स्ट है, दक्षिणी पूर्वी राजस्थान की बोली है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए मालवी है दक्षिणी पूर्वी राजस्थान की बोली। नेक्स्ट है, राजस्थानी भाषा दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए 21 फरवरी को प्रत्येक साल मनाया जाता है राजस्थानी भाषा दिवस के रूप में। नेक्स्ट है, भीलों द्वारा बोली जाने वाली बोली को भीली बोली किसने कहा? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब डॉक्टर ग्रियर्सन ने कहा था, भीलों के द्वारा जो बोली जाती है उसे भीली बोली। नेक्स्ट है, राजस्थान में सर्वाधिक लोगों द्वारा कौन सी भाषा बोली जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से ढूंढाड़ी बोली जाती है राजस्थान के लोगों द्वारा सर्वाधिक भाषा। नेक्स्ट है, राजस्थान में सर्वाधिक क्षेत्रफल के हिसाब से कौन सी भाषा बोली जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए मारवाड़ी बोली जाती है क्षेत्रफल के हिसाब से, और अगर लोगों के हिसाब से बात करें तो ढूंढाड़ी बोली जाती है। क्वेश्चन है, डूंगरपुर एवं बांसवाड़ा क्षेत्र में बोली जाने वाली भाषा है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से बागड़ी बोली जाती है डूंगरपुर और बांसवाड़ा क्षेत्र में। नेक्स्ट है, मारवाड़ी भाषा का शुद्ध रूप किस क्षेत्र में मिलता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द जोधपुर क्षेत्र में मिलता है मारवाड़ी भाषा का शुद्ध रूप। नेक्स्ट है, अहीरवाटी किस क्षेत्र में बोली जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए अलवर क्षेत्र में बोली जाती है अहीरवाटी भाषा। नेक्स्ट है, प्रमुख साहित्य रचना रजिया रा दुल्हा, ढोला मारू, मीराबाई की रचना आदि किस भाषा में लिखी हुई है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, मारवाड़ी भाषा में लिखी गई है साहित्यिक रचना रजिया रा दुहा, ढोला मारू और मीराबाई की रचना। नेक्स्ट है, चरणदासी व लालदासी की रचनाएं किस भाषा में रचित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, मेवाती भाषा में रचित है चरणदासी और लालदासी व्यक्तियों की रचनाएं। नेक्स्ट है, नागरचोल, हाड़ौती, किशनगढ़ी, राजावटी, तोरावटी, चौरासी तथा अजमेरी किसकी उपबोलियां हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से, ये सभी ढूंढाड़ी की उपबोलियां हैं। नेक्स्ट है, नागरचोल कहाँ बोली जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द, टोंक सवाई माधोपुर जिले में बोली जाती है नागरचोल बोली। नेक्स्ट है, तोरावटी कहाँ बोली जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, सीकर झुंझुनू क्षेत्र में बोली जाती है तोरावटी। नेक्स्ट है, निम्न में से किस जिले में शेखावटी नहीं बोली जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द, अलवर जिले में नहीं बोली जाती है शेखावटी बोली। इसके अलावा सीकर, चूरू, झुंझुनू इन तीनों जिलों के अंदर ही शेखावटी बोली जाती है। नेक्स्ट है, किस भाषा में सूर्यमल मिश्रण की रचनाएं लिखी गई है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द, हाड़ौती भाषा में लिखी गई है सूर्यमल मिश्रण की रचनाएं। भीलवाड़ा के शाहपुरा तथा बूंदी के कुछ क्षेत्रों में बोली जाने वाली भाषा है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द, खेराड़ी बोली जाती है भीलवाड़ा के शाहपुरा और बूंदी के कुछ क्षेत्रों में। नेक्स्ट है, देवड़ावाटी किसकी उपबोली है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, मारवाड़ी की उपबोली है देवाड़ा वाटी। नेक्स्ट है, देवाड़ा वाटी किस क्षेत्र में बोली जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर स, सिरोही क्षेत्र में बोली जाती है। नेक्स्ट है, गोगा जी का प्रमुख मेला गोगामेड़ी में भरता है, जबकि दूसरा मेला कहाँ भरता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द, गोगा जी की ओल्डी में बढ़ता है दूसरा मेला, और पहला मेला गोगा मेड़ी में बढ़ता है लोक देवता गोगा जी का। नेक्स्ट है, तेजाजी का प्रमुख तीर्थ स्थल कहाँ पर है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, परबतसर में स्थित है तेजाजी का मुख्य तीर्थ स्थल। नेक्स्ट है, लोक देवता गोगाजी का थान सामान्यतः किस पेड़ के नीचे बनाए जाते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, खेजड़ी के पेड़ के नीचे बनाए जाते हैं गोगा जी के थान सामान्यतः। नेक्स्ट है, राजस्थान का वह देवता जिसने महमूद गजनवी से युद्ध किया। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, गोगा जी लोक देवता है जिन्होंने महमूद गजनवी से युद्ध किया था। नेक्स्ट है, राजस्थान में सर्वाधिक लोक देवता माने जाते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, तेजाजी को माना जाता है सर्वाधिक लोक देवता के रूप में। नेक्स्ट है, गोगा नवमी कब मनाई जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर स, भाद्रपद के कृष्ण पक्ष की नवमी को मनाई जाती है गोगा नवमी के रूप में। नेक्स्ट है, गांव गांव खेजड़ी गांव गांव गोगो कहावत में जिस लोक देवता का संबोधन किया गया है उनका जन्म किस स्थान पर हुआ है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर स, चूरू स्थान पर हुआ है लोक देवता गोगा जी का जन्म और इनके लिए कहावत कही गई है गांव गांव खेजड़ी गांव गांव गोगो। नेक्स्ट है, बाड़मेर जिले के तिलवाड़ा गांव में स्थित मंदिर किस लोक देवता से संबंधित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर the, Mallinath जी लोक देवता से संबंधित है बाड़मेर जिले के तिलवाड़ा गांव में स्थित मंदिर। नेक्स्ट है, भारतीय डाक विभाग ने किस लोक देवता की फड़ पर डाक टिकट जारी किया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, देवनारायण जी लोक देवता की फड़ पर डाक विभाग के द्वारा डाक टिकट जारी किया गया है। नेक्स्ट है, चार हाथ वाले लोक देवता किसे कहते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, वीर कल्ला जी को कहते हैं चार हाथ वाले लोक देवता। नेक्स्ट है, किस लोक देवता की पूजा ऊँटों की रुग्णता दूर होती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर स, बापूजी लोक देवता की पूजा से ऊँटों की रुग्णता दूर होती है। नेक्स्ट है, सातु गांव में किस लोक देवता का विशाल मंदिर है जहां प्रतिवर्ष भादवा सुदी नवमी को मेला लगता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द, लोक देवता फत्ताजी का मंदिर है सातु गांव में, जहां पर प्रतिवर्ष भादवा सुदी नवमी को मेला लगता है। नेक्स्ट है, गायों की रक्षा में अपने प्राण उत्सर्जन करने वाले कौन लोक देवता प्रसिद्ध है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द, फत्ताजी लोक देवता प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है, लाचा गुजरी की गायों की रक्षा किसने की थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर स तेजाजी ने की थी लाचा गुजरी की गायों की रक्षा। नेक्स्ट है, स्थान जहां गोगा जी का जन्म हुआ। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द ददरेवा में हुआ था लोक देवता गोगा जी का जन्म। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन राजस्थान के लोक देवता नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द नामदेव जी राजस्थान के लोक देवता नहीं है। इसके अलावा गोगा जी, तेजा जी, बालकनाथ जी ये तीनों ही राजस्थान के लोक देवता है। नेक्स्ट है, कामड़िया पंथ की स्थापना किसने की? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द रामदेव जी ने की थी कामड़िया पंथ की स्थापना। नेक्स्ट है, सांप्रदायिक सद्भावना के लोक देवता कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द रामदेव जी है सांप्रदायिक सद्भावना के लोक देवता। नेक्स्ट है, बरसात के देवता किसे कहते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए मामा देव जी को कहते हैं बरसात के देवता। नेक्स्ट है, लोक देवता तेजाजी महाराज का पवित्र तीर्थ स्थल बांसी दुगारी किस जिले में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब बूंदी जिले में स्थित है तेजाजी महाराज का पवित्र तीर्थ स्थल बांसी दुगारी। नेक्स्ट है, रम्मत है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए एक लोक नृत्य है रम्मत। नेक्स्ट है, राजस्थान का बहुरूपीय कला को विश्व के अनेक देशों में प्रदर्शित करने वाले थे। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए जानकी लाल थे, जिन्होंने राजस्थान की जो बहुरूपीय कला है उसे विश्व के अनेक देशों में प्रदर्शित किया था। नेक्स्ट है, राजस्थान में भवाई नाट्य के जन्मदाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से बागाजी है भवाई नाट्य के जन्मदाता। नेक्स्ट है, नौटंकी तथा रामलीला राजस्थान के किस भाग में अधिक लोकप्रिय है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द पूर्वी भाग में अधिक लोकप्रिय है नौटंकी और रामलीला। नेक्स्ट है, गोपी जी भट्ट राजस्थान के किस शैली के नृत्य कलाकार है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए तमाशा शैली के कलाकार है गोपी जी भट्ट। नेक्स्ट है, चार बेत जो राजस्थान में प्रचलित लोक गायन शैली है कहाँ की प्रसिद्ध है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब टोंक की प्रसिद्ध है चार बेत जो कि लोक गायन शैली है। नेक्स्ट है, मेवाड़ के अरावली क्षेत्र की भील जाति का लोकनाट्य है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब गवरी लोकनाट्य है मेवाड़ के अरावली क्षेत्र की भील जाति का। नेक्स्ट है, मुख्य रामलीला का प्रदर्शन कहाँ किया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द बिसाऊ झुंझुनू में किया जाता है मुख्य रामलीला का प्रदर्शन। नेक्स्ट है, शाहपुरा भीलवाड़ा का कौन सा परिवार फड़ चित्रण में माहिर है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द जोशी परिवार है जो कि शाहपुरा भीलवाड़ा से संबंधित है और फड़ चित्रण में माहिर है। नेक्स्ट है, प्रसिद्ध नृत्यांगना गौहर जान किससे संबंधित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब तमाशा से संबंधित है प्रसिद्ध नृत्यांगना गौहर जान।